ऑल राइट, तो स्टूडेंट्स आज की इस वीडियो में हम मेनली बात करने वाले हैं best colleges for M pharm non GPAT students के लिए। स्टूडेंट्स वो जिनका GPAT क्वालिफाइड नहीं हो पाएगा या फिर नहीं हो पाए इस साल, तो उन लोगों के लिए भी बेस्ट ऑप्शंस रहते हैं कॉलेजेस चूज़ करने का। ऐसा नहीं है कि अगर आपका GPAT क्लियर नहीं हुआ है तो आपको अच्छा कॉलेज नहीं मिलेगा। हाँ, हालांकि ये कि NIPER के लिए आप एलिजिबल नहीं रहोगे, NIPER के अलावा और भी कुछ कुछ कॉलेज हैं जो कि GPAT के बेस पर ही एडमिशन देते हैं, बट ऐसा नहीं है कि अगर NIPER नहीं हुआ तो उसके अलावा और कोई best college नहीं है इंडिया में। उसके अलावा भी बहुत से best college हैं m pharm के लिए, जहां से आप एडमिशन लेकर के अच्छा खासा अपना प्लेसमेंट ले सकते हैं। ठीक है, तो देखेंगे इसमें हम पांच यूनिवर्सिटीज़ की बात करेंगे, इसके अलावा और भी यूनिवर्सिटीज़ हैं, बट इनमें जो है कि मैंने सिर्फ पांच यूनिवर्सिटीज़ को लिया है। ठीक है, इनके अलावा भी आप और अगर चाहें तो इनके अलावा भी तो मैं उस पर वीडियो सेपरेट बना दूंगा। तो फिलहाल अभी इन पाँच यूनिवर्सिटीज़ को देखिए, ये पांचों बेस्ट रहेंगी, आप इनमें से किसी में भी एक एडमिशन ले सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, सो आज की इस वीडियो में स्टूडेंट्स कॉलेज को हम उनके NIRF रैंक के बेस पर देखने वाले हैं, उसके अलावा उनकी फ़ीस देखेंगे, उनके एवरेज प्लेसमेंट कितने कितने होते हैं और उनमें इंटरेस्ट टेस्ट कौन कौन से आप उनमें एडमिशन लेने के लिए दे सकते हैं। NIRF रैंक स्टूडेंट्स जो होती है नेशनल इंस्टीट्यूट रैंकिंग ये फ्रेमवर्क होता है, जिसमें कि इंस्टीट्यूट की परफॉर्मेंस सॉरी इंस्टीट्यूट की परफॉर्मेंस, उसमें किस तरह की पढ़ाई होती है, उसकी टीचिंग, उसमें रिसर्च वर्क, उसकी परसेप्शन, इन बहुत सारी चीज़ों को देखते हुए उनको रैंक दी जाती है, है ना। तो उस हिसाब से उसको हम बोलते हैं NIRF रैंक। उस रैंक के हिसाब से कॉलेज को रखा जाता है। जिन जिन कॉलेजों उसमें अच्छी रिसर्च फैसिलिटी, टीचिंग फैसिलिटी, उनमें से उसका आउटकम बढ़िया आता है, उसके रिजल्ट बढ़िया आते हैं, उनको उस हिसाब से रैंक किया जाता है ना। तो ये होती है हमारी नेशनल इंस्टीट्यूशन रैंकिंग फ्रेमवर्क। इसके बेस पर हम देखेंगे। चले तो फिर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे, हमारी पहली कॉलेज है that is G J S S college of pharmacy. Okay, J S S college of pharmacy, इसमें जो है कि ये Non GPAT को भी इसमें एडमिशन ले सकते हैं। हाँ, जो ठीक है, इस कॉलेज की अगर आप बात करें NIRF इसकी रैंक देखें तो ये जीरो नाइन पर रैंक करती है हमारी, मतलब टॉप टेन के अंदर ये कॉलेज आती है, टॉप टेन Pharmacy कॉलेज के अंदर बहुत बढ़िया कॉलेज रहेगी, है ना। इसकी फ़ीस की अगर टोटल की बात करें हम तो ये पाँच लाख रुपए इसकी टोटल फीस रहेगी, मतलब ढाई लाख रुपए पर ईयर। ठीक है, इसकी इतनी फीस रहने वाली है। एवरेज प्लेसमेंट की अगर इसमें बात करें तो फाइव लाख पर एनम, ठीक है, फाइव लाख पर एनम इसमें एवरेज प्लेसमेंट इसको होते रहते हैं। इससे ऊपर भी जाते हैं, ऐसा नहीं है कि पाँच लाख पर, उससे थोड़ा कोई कभी कभी कम भी जाते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितने उसके लिए एलिजिबल हो, कितने पैकेज के लिए, कितने जो एल पी ए के आप में जो है कि वो है, जिस हिसाब से आपने पढ़ाई करी उसी हिसाब से आपका प्लेसमेंट होगा। अब ऐसा नहीं कि इसमें एवरेज प्लेसमेंट लिखा तो आपका पाँच लाख होना ही है, अगर आप बहुत बढ़िया बच्चे हो, बहुत अच्छे से आपको सब कुछ आता है, अपने Pharmacy अच्छे से करे हुए सब कुछ नॉलेज होगा, प्रैक्टिकल नॉलेज, तो आपका 5 लाख से ऊपर भी जाएगा। अदरवाइज अगर कुछ नहीं आता होगा तो प्लेसमेंट होना भी मुश्किल हो जाएगा ना। तो एवरेज प्लेसमेंट की अगर बात करें तो 5 लाख इसका रहता है। इसके लिए एंट्रेंस टेस्ट की अगर बात करें तो J S S C E T इसका खुद का जो एंट्रेंस टेस्ट होता है, इस, इस टेस्ट को आप देकर इसमें एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। ये थी हमारी पहली that is G S S college of pharmacy. चलिए दूसरे की बात करते हैं that is Manipal college of pharmaceutical sciences, ठीक है। Manipal college of pharmaceutical sciences, अगर इसकी N I R F rank की अगर हम बात करें तो ये जीरो सेवन पर रैंक करती है, ठीक है। इसकी फ़ीस आपको सात लाख रुपए पड़ेगी टोटल, ओके, मतलब साढ़े तीन लाख रुपए पर एनम के हिसाब से इसकी फ़ीस रहेगी। इसका अगर एवरेज प्लेसमेंट की बात करें तो इसका भी एवरेज प्लेसमेंट 5 लाख पर एनम का ही रहता है ना, इतना ही जाता है, इससे ऊपर नीचे भी हो सकता है। और इसके में एंट्रेंस टेस्ट की अगर इसकी बात करें तो उसमें एम ई टी इसका एंट्रेंस टेस्ट होता है, इसको आप देकर इसमें एडमिशन ले सकते हैं, that is Manipal college of pharmaceutical sciences, ठीक है। ये थी हमारी सेकंड नंबर पर। थर्ड नंबर पर अगर बात करें that is BITS Pilani, okay. BITS Pilani इसका नाम तो आपने सुना ही होगा, बहुत बढ़िया कॉलेज है, उतना महंगा भी कॉलेज है, है ना। तो अगर आप इतना अफोर्ड कर सकते हो तो ये कॉलेज आपके लिए बेस्ट रहेगा, ठीक है। N I R F rank की बात करें तो ये सिक्स, सिक्स नंबर पर रैंक करती है, ठीक है। 6 नंबर बहुत बढ़िया रैंकिंग है इसकी। आ, इसकी फ़ीस की अगर बात करें तो 9 लाख रुपए आपको इसकी टोटल पड़ेगी, अबाउट साढ़े चार लाख रुपए पर ईयर के हिसाब से, ठीक है ना। तो आ, इतनी इसकी फ़ीस थोड़ी ज़्यादा है, उस हिसाब से अगर आप अफोर्ड कर सकते हो तो इस कॉलेज में ज़रूर एडमिशन ले, बहुत best college है, है ना। इसके अलावा अगर इसकी एवरेज प्लेसमेंट की बात करें तो 4.5 लाख पर एनम इसका एवरेज प्लेसमेंट जाता है, है ना। और इसमें एंट्रेंस आप दे, जो देखिए B I T S H D, ये एंट्रेंस टेस्ट आप देकर इसमें एडमिशन ले सकते हैं बिट्स पिलानी में, है ना। इसके अलावा इसमें GPAT वालों को भी इसमें ज़रूरी नहीं कि Non GPAT ले, GPAT वाले भी ले सकते हैं, Non GPAT वाले भी। उसके बाद अब बात करते हैं फोर्थ नंबर पे, दैट इज़ हमारी पूना कॉलेज ऑफ Pharmacy. इसका नाम भी आपने सुना होगा students, Poona college of pharmacy बहुत बढ़िया कॉलेज है, ठीक है। N I R F ranking की बात करें तो 22 पर रैंक करती है हमारी, है ना, ज़्यादा है थोड़ी। इसकी फ़ीस थोड़ी कम भी है, फिर उस हिसाब से 2.5 लाख रुपीज़ आपको टोटल इसकी फ़ी पड़ेगी, है ना। बहुत बढ़िया वैसे कॉलेज है, 2.5 लाख इसकी टोटल फीस रहेगी। एवरेज प्लेसमेंट इसका 4 लाख पर एनम के जाता है ना, 4 लाख रुपए का इसका एवरेज प्लेसमेंट रहेगा। और इसके लिए आप एंट्रेंस सी ई टी दे सकते हैं, ओके, कॉमन एंट्रेंस टेस्ट, ये आप एग्ज़ाम की एग्ज़ाम देकर, ये टेस्ट देकर आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं पूना कॉलेज ऑफ Pharmacy में, ठीक है। ये थी हमारी फोर्थ नंबर पे। चलिए अब बात करते हैं हमारी last and fifth number, last but not the least, government college of pharmaceutical science, sorry government college of pharmacy Bangalore. Okay, ये कॉलेज हमारी गवर्नमेंट कॉलेज है, बहुत बढ़िया कॉलेज रहेगी। N I R F rank इसकी थोड़ी ज़्यादा रहेगी क्योंकि गवर्नमेंट कॉलेज है, है ना। बाकी N I R F rank 87 है, बट इसकी फ़ीस आप सुनोगे तो forty five thousand total fees. Okay, total fees इसकी फोर्टी फाइव थाउजेंड, मतलब बहुत ज़्यादा गवर्नमेंट कॉलेज है, सस्ती कॉलेज है, इस वजह से मैंने इसको लिया। बहुत बढ़िया कॉलेज है, अगर जो लोग इतनी ज़्यादा फीस अफोर्ड नहीं कर पाएंगे तो उनके लिए कॉलेज बेस्ट रहेगा, गवर्नमेंट भी रहेगा। वैसे गवर्नमेंट कॉलेज बहुत बढ़िया होते हैं, है ना। तो इसकी फ़ीस फोर्टी फाइव थाउजेंड आपको टोटल दोनों सालों में इतनी पे करनी रहेगी। इसका प्लेसमेंट भी एवरेज प्लेसमेंट चार लाख है ना, चार लाख रुपये पर एनम के एल पी ए के हिसाब से जाता है ना। और इसकी अगर एंट्रेंस की अगर बात करें तो P G G P G C A T और के सी ए टी, इससे आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं इन एंट्रेंस टेस्ट को देकर, ठीक है। Government college of pharmacy Bangalore. चलिए, इसके अलावा भी कुछ और कॉलेजेस है, ये पांच कॉलेज के अलावा भी अदर्स में, मतलब ऐसा नहीं कि अदर्स में तो अच्छे नहीं, वो भी बेस्ट कॉलेज रहेंगे, जिसमें कि आप भारतीय विद्यापीठ बहुत बढ़िया कॉलेज है, है ना, आप इसमें भी ले सकते हैं। जामिया हमदर्द जो कि मैंने डिस्कस की थी GPAT वाले में, बेस्ट कॉलेज है, नंबर वन पे मैंने इसको किया था। इसकी फ़ीस भी ज़्यादा है जामिया हमदर्द की, मतलब इसमें GPAT के अलावा Non GPAT student भी इसमें एडमिशन ले सकते हैं, इसका अपना एक एंट्रेंस टेस्ट होता है, ठीक है, जामिया हमदर्द। और उसके अलावा भी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ तो आपको पता ही होगा, सी यू सी टी का एग्ज़ाम देकर आप इंडिया में जो फोर्टी या फोर्टी वन जो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं उनमें किसी में भी m pharm के लिए एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। तो ये थी कुछ top university, best university non GPAT students के लिए, ठीक है स्टूडेंट्स। तो उम्मीद है आपको समझ आई होगी, वीडियो पसंद आई होगी। ओके स्टूडेंट्स, सो इस वीडियो में फ्रेंड इतना ही, मिलते फिर अगली वीडियो में। Thank you so much for watching this video up to the very end. See you soon in the next video. Bye bye.